Hello everyone, welcome back to my channel. बिहार बोर्ड ने प्रवेश परीक्षा के नाम पर लिए चार करोड़। डीएलएड का एंट्रेंस एग्ज़ाम जो पिछले साल होना था, जो कोविड की वजह से नहीं हो पाया और फिर मार्क्स बेसिस पे ही जो एडमिशन था वो ले लिया गया। उसमें बहुत सारे लोगों ने फॉर्म फिल किया था, तो उन सारे का वो मिला के चार करोड़ के आसपास होता है। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने डीएलएड सत्र 2020-22 में नामांकन के लिए जिले के चार प्राथमिक शिक्षक शिक्षा महाविद्यालय में प्रवेश परीक्षा के नाम पर पचास हजार अभ्यर्थियों से लिए गए चार करोड़ से अधिक रुपए अब तक नहीं लौटाए हैं। पिछले सत्र में बोर्ड की ओर से अधिसूचना जारी की गई थी कि प्रवेश परीक्षा का आयोजन होगा। इसके लिए सामान्य कोटि के अभ्यर्थी को 960 और अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति व दिव्यांग कोटि के लिए 760 रुपये फीस निर्धारित की गई थी। इस हिसाब से जिले के पचास हजार से अधिक अभ्यर्थियों ने बोर्ड को प्रवेश परीक्षा के शुल्क के नाम पर चार करोड़ से अधिक रुपए दिए। कोरोना संक्रमण बढ़ने से बोर्ड ने प्रवेश परीक्षा नहीं ली, अंकों के आधार पर मेधा सूची जारी की गई। बिहार राज्य प्रशिक्षु शिक्षक संघ के प्रदेश अध्यक्ष ऋषिकेश राज ने बोर्ड को पत्र लिखकर कई बार सवाल भी किया कि जब प्रवेश परीक्षा नहीं हुई तो फी क्यों नहीं वापस की गई। ऋषिकेश ने बताया कि पत्र भेजने पर बोर्ड की ओर से कहा जा रहा है कि शीघ्र राशि अभ्यर्थियों के खाते में भेज दी जाएगी, लेकिन एक साल बीतने के बाद भी किसी भी अभ्यर्थी को राशि नहीं लौटाई गई है। बता दें कि इन सरकारी कॉलेजों में डीएलएड के नामांकन के लिए साइंस, आर्ट व वाणिज्य संकाय को मिलाकर कुल 800 सीटें ही हैं। दरअसल सरकारी कॉलेज की फी कम होने से सीट से करीब 60 गुना अधिक अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था। अभ्यर्थियों ने कई बार राशि वापस करने की मांग की थी। इस पर बोर्ड की ओर से राशि लौटाने की बात कही गई, लेकिन एक वर्ष बीतने के बाद भी इसे वापस नहीं किया गया। वहीं शिक्षा विभाग भी इस संबंध में कुछ भी स्पष्ट नहीं बता रहा है। तो लगभग पचास हजार अभ्यर्थी अप्लाई किए थे, जो मुजफ्फरपुर ज़िले में चार सरकारी कॉलेज है डीएलएड उसके लिए, और कुल मिला के चार करोड़ के आसपास, चार करोड़ से ज़्यादा ही हो रहा है और अभी तक इन लोगों का जो पैसा है वापस नहीं किया गया है।